नमस्कार। आज हम जिस विषय पर चर्चा कर रहे हैं उसका शीर्षक है अधिगम के स्रोत के रूप में Computer. जब हम अधिगम के स्रोत के रूप में Computer की बात करते हैं तब हम Computer के एक विशिष्ट उपयोग की बात कर रहे हैं। Computer हम सबके घर में है, हम सबके दफ्तर में है, बहुत सारे लोगों के पास भी Computer होगा, लैपटॉप के रूप में होगा, डेस्कटॉप के रूप में होगा। Computer के विविध रूपों को हम अब तक देखते रहे हैं। Computer एक ऐसा उपकरण है जो हर जगह पाया जाता है। Computer न केवल कक्षा कक्ष में सामूहिक शिक्षण में प्रयोग होता है, वरन व्यक्तिगत अधिगम का भी एक महत्वपूर्ण संसाधन है Computer. और जब हम Computer को इंटरनेट से जोड़ लेते हैं तो इंटरनेट की मदद से तो Computer और अधिक प्रभावी स्रोत हो जाता है। Computer के हम पहले उसी स्रोत की बात करते हैं जो इंटरनेट से जोड़ने पर होता है। इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब दो बहुत प्रचलित शब्द हैं, लेकिन दोनों शब्द एक जैसे शब्द नहीं हैं। बहुत से लोग इन दोनों शब्दों को एक दूसरे के समानार्थी शब्दों के रूप में कभी-कभी प्रयोग करते हैं। इंटरनेट एक विशाल वैश्विक नेटवर्क है जो सभी सीमाओं से परे सूचनाओं के आदान-प्रदान का एक माध्यम है। इंटरनेट अर्थात सारे Computer या Computer जैसे उपकरण एक संजाल में, एक नेट में, एक वेब में एक दूसरे से जुड़े हैं, एक नेटवर्क है। जबकि वर्ल्ड वाइड वेब इंटरनेट के माध्यम से सूचनाओं तक पहुँचने का एक तरीका है। इंटरनेट एक टूल है और वर्ल्ड वाइड वेब के माध्यम से हम उस टूल का उपकरण करके एक जगह से दूसरी जगह इंफॉर्मेशन को पहुंचाते हैं। जब हम डब्ल्यू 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 की बात करते हैं तब हमारे दिमाग में जो सबसे महत्वपूर्ण शब्द आता है वो है वेबसाइट। वेबसाइट क्या होती है? वेबसाइट मुख्यतः इंटरनेट से जुड़ी एक ऐसी लोकेशन है, एक ऐसी पता है जहाँ पर किसी व्यक्ति, संस्था या किसी भी अन्य व्यक्ति से जुड़ी हुई सूचनाओं का संग्रह होता है और उसे देखा जा सकता है। इसलिए आप देखेंगे हर एक संस्था या व्यक्ति से जुड़ी वेबसाइट का एक निश्चित पता होता है जिसको हम उसका यू आर एल कहते हैं। और एक वेबसाइट में बहुत सारे वेब पेज होते हैं, अर्थात एक वेबसाइट में जो सूचनाएँ हैं वो अलग-अलग वेब पेज या वेब पृष्ठों पर संग्रहित होती हैं। जैसे अब इस चित्र में देखें, W W W dot N I O S dot A C dot I N, ये क्या है? ये राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संगठन की वेबसाइट का वेब एड्रेस है, ये इसका यू आर एल है।
ये क्या है इसका? URL या वेब एड्रेस। आप ये वेब पता जब भी इंटरनेट पर जाएंगे, कहीं भी टाइप करेंगे तो आपको यही पेज दिखाई देगा जो वर्तमान में NIOS की वेबसाइट का मुख्य पृष्ठ है। जब हम किसी वेबसाइट में एंटर करते हैं और उसका पता डालते हैं तो जो पहला पेज हमारे सामने आता है वो पहला पेज सामान्यतः किसी भी वेबसाइट का मुख्य पृष्ठ या आवरण पृष्ठ होता है, जिसको हम होम पेज भी कहते हैं। इस होम पेज के माध्यम से हम उससे जुड़ी सूचनाओं को एकत्र करने वाले विभिन्न वेब पेजेस तक पहुंच सकते हैं। इसलिए इसमें एक टूल होता है, एक टूल बार होती है और उस बार में आप बहुत सारे पेजेस तक पहुंच सकते हैं। जैसे अब ये देखिए W W W dot N I O S dot A C dot I N slash D L E Ed dot A S P X. आप देखिए W W W dot N I S dot A C dot I N ये NIOS की वेबसाइट का मुख्य वेब एड्रेस या URL था, लेकिन वहाँ पर एक पृष्ठ है जिस पृष्ठ में डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन से जुड़ी सूचनाएं दी गई हैं। उस पृष्ठ तक पहुंचने के लिए इस URL में एक्सटेंशन जुड़ गया है और इस पेज का URL है W W W dot N I O S dot A C dot in slash D L E Ed dot A S P X. यदि आप ये URL कहीं टाइप करेंगे सर्च बॉक्स में तो यही पेज खुलेगा, तब होम पेज नहीं खुलेगा। होम पेज तब खुलेगा जब आप होम पेज का मुख्य एड्रेस डालेंगे। अर्थात आपको एक चीज़ समझनी चाहिए कि किसी भी संस्था, व्यक्ति से जुड़े या किसी महत्वपूर्ण घटना से जुड़ा वेब पेज हो सकता है, किसी महत्वपूर्ण व्यवस्था का वेब पेज हो सकता है, किसी बहुत ऐतिहासिक धरोहर की कोई स्थल है उसका अपना वेब पेज हो सकता है। वो वेब पेज लोग ही मैनेज करते हैं लेकिन वो उसका होता है, उसके विषय में जानकारी होती है। जैसे NIOS के वेब पेज पर NIOS की जानकारी है, आप किसी ने कुतुब मीनार का अगर वेब पेज बनाया है तो वहाँ कुतुब मीनार की जानकारी होगी, किसी ने अक्षरधाम का वेब पेज बनाया है तो वहाँ अक्षरधाम की जानकारी होगी। अगर मानव संसाधन मंत्रालय की वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ मानव संसाधन मंत्रालय से संबंधित जानकारियाँ होंगी। किसी गायक, लेखक, चित्रकार, मूर्तिकार, प्रसिद्ध नर्तक या किसी प्रसिद्ध व्यक्तित्व से जुड़े वेब पेज को यदि आप खोलेंगे तो उससे संबंधित जुड़ी जानकारियाँ होंगी। अर्थात और खूबी क्या है कि इन जानकारियों को हम इंटरनेट के माध्यम से दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि www.nios.ac.in की वेबसाइट यदि दिल्ली में बैठकर या भारत में बैठकर खोली जाएगी तो ये वेब पेज खुलेगा और अमेरिका में, फ्रांस में, अफ्रीका में या ऑस्ट्रेलिया में बैठकर खोली जाएगी तो कोई और वेब पेज खुलेगा। वहाँ बैठकर भी आप यही जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यही WWW की खूबी है, वर्ल्ड वाइड वेब वैश्विक नेटवर्क है, वैश्विक जाल है सूचनाओं का, इसलिए इसको हम WWW कहते हैं। और इसको हम एक्सेस कब कर सकते हैं? इसको हम इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं। और आज तो इंटरनेट हर उपकरण पर उपलब्ध है, जो भी इंटरनेट से जुड़ा उपकरण है, वो चाहे आपका डेस्कटॉप हो, यदि आप उस पर इंटरनेट प्रयोग करते हैं तो आप वहाँ देख सकते हैं। आपका लैपटॉप है, आप वहाँ इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं तो लैपटॉप पर देख सकते हैं। आपका टैबलेट है, आप उस पर इस्तेमाल करते हैं, वहाँ देख सकते हैं। आपका मोबाइल है, उसमें आप इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ भी आप यही वेबसाइट एक्सेस कर सकते हैं। ये ज़रूर है कि Computer पर दिखने वाली वेबसाइट और मोबाइल पर दिखने वाली वेबसाइट में शायद कुछ अंतर हो। अंतर विषय वस्तु का नहीं होगा, अंतर पते का नहीं होगा, क्योंकि मोबाइल का आकार भिन्न होता है और Computer का जो स्क्रीन है उसका वो भिन्न होता है। तो वो वेबसाइट्स आपने देखा होगा, बहुत सारी वेबसाइट जब आप मोबाइल पर खोलते हैं तो उसमें आ जाता है W W W dot M dot, अर्थात वेबसाइट के मुख्य एड्रेस और डब्ल्यू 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 के बीच एक शब्द आ जाता है एम डॉट, अर्थात वो वेब पेज स्पेशली मोबाइल के लिए बनाया गया है, विशेष तौर पर उसको मोबाइल के लिए बनाया गया है, इसलिए उसमें एम डॉट आ जाता है। बाकी सूचनाएँ वही सारी रहती हैं जो मुख्य वेबसाइट पर उपलब्ध है। तो ये तो बात हो गई इंटरनेट और वेबसाइट की। अब हम बात करते हैं इनकी उपयोगिता की। यदि हम लर्निंग की दृष्टि से देखें, अधिगम की दृष्टि से देखें, तो जो इंटरनेट आधारित Computer का अधिगम है वह तीन प्रकार से होता है। एक तो हम Computer का प्रयोग करते हैं सूचना की तकनीकी के रूप में, दूसरा हम इसका प्रयोग करते हैं कोलैबोरेटिव अर्थात सहक्रियाओं की तकनीकी के रूप में, और तीसरा इसका प्रयोग करते हैं एक दूसरे से जुड़ने के लिए अर्थात सामाजिकता की तकनीकी के रूप में। पहला आता है सूचना की तकनीकी के रूप में Computer या इंटरनेट का प्रयोग अधिगम में। आप भी एक अभ्यर्थी हो सकते हैं, D.El.Ed में प्रवेश लिया है तो D.El.Ed के विद्यार्थी हैं, किसी और पाठ्यक्रम में यदि प्रवेश कहीं और लिया है तो उसके आप शिक्षार्थी हैं। आपको क्या चाहिए? पढ़ने के लिए पाठ्य सामग्री चाहिए। आप तक पाठ्य सामग्री पहुंचने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन यदि इंटरनेट पर पाठ्य सामग्री उपलब्ध है, जैसा कि D.El.Ed के संदर्भ में D.El.Ed की पाठ्य सामग्री NIOS D.El.Ed के वेब पेज पर उपलब्ध है, पीडीएफ फॉर्म में उपलब्ध है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, उसका प्रिंट निकाल सकते हैं। प्रिंट ना निकालना चाहें तो अपने मोबाइल में, अपने Computer में सेव कर सकते हैं, जब इच्छा हो तब पढ़ सकते हैं। तो पाठ्य सामग्री की उपलब्धता सुनिश्चित करने में अब इसका लाभ क्या है? जो हमारा सामान्य शिक्षण व्यवस्था थी, उसमें एक पाठ्यपुस्तक होती है। क्या पाठ्यपुस्तक प्रत्येक विद्यार्थी के पास होती है? कई बार होती है, कई बार नहीं होती है। हर एक पाठ्यपुस्तक अलग अलग प्रकार की हो सकती है। एक ही पाठ्यक्रम में एक शहर में पढ़ने वाले विद्यार्थी एक भिन्न प्रकार की पाठ्यपुस्तक से पढ़ते हैं, दूसरे शहर में पढ़ने वाले विद्यार्थी एक भिन्न प्रकार की पाठ्यपुस्तक से पढ़ते हैं। तो पाठ्य सामग्री में एक रूपता का अभाव हो जाता है। कोई अच्छी पाठ्यपुस्तक है, अच्छी गुणवत्ता की पाठ्यपुस्तक है जिस विद्यार्थी के पास, उसको अच्छी गुणवत्ता की जानकारी मिलती है। जिसके पास उतनी अच्छी गुणवत्ता की पाठ्य पुस्तक यदि उपलब्ध नहीं है तो वो जो उपलब्ध है वो पुस्तक खरीद लेता है तो उसको उस प्रकार की पाठ्य सामग्री मिलती है। परंतु यदि पाठ्य सामग्री इंटरनेट पर उपलब्ध है, जैसा कि D.El.Ed के संदर्भ में भी है, तो प्रत्येक विद्यार्थी को एक ही समान गुणवत्ता की पाठ्य सामग्री देश के या संसार के कोने-कोने में उपलब्ध हो सकती है। ये सूचना की तकनीक के रूप में Computer और इंटरनेट की अधिगम में पहली बड़ी उपयोगिता है। दूसरी उपयोगिता है नवीन सूचनाओं और समाचारों का संग्रह। जब हम नवीन सूचनाओं और समाचारों के संग्रह की बात करते हैं तो एक विद्यार्थी होने के नाते हमें ये जानते हैं कि प्रतिदिन नई-नई चीज़ें आती रहती हैं, नई खोजें होती हैं, नए नियम आते हैं, नई जानकारियाँ इकट्ठी होती हैं, नई घटनाएँ घटती हैं। हम तक उन नवीन सूचनाओं और समाचारों को पहुँचने का जो प्रचलित तरीका था वो केवल दो तरीके हम अब तक प्रयोग करते रहे इंटरनेट के बिना। एक तरीका था समाचार पत्र या पत्रिकाएँ जो छपती हैं और जो उनको मंगाते हैं, या दूरदर्शन पर या जो अन्य टीवी के समाचार चैनल हैं उन पर आने वाले समाचार जो एक निश्चित समय पर आते हैं। लेकिन यदि वे समाचार इंटरनेट पर उपलब्ध हैं तो आप उनका कहीं से भी और कभी भी जानकारी एकत्र कर सकते हैं। न समय का बंधन है, न स्थान का बंधन है, केवल आपको इंटरनेट से जुड़ा होना चाहिए। और जो संप्रेषण है सूचनाओं का और समाचारों का, वो बहुत तीव्र गति से होता है। मान लीजिए आप जिस पाठ्यक्रम में, जिस संस्था में पढ़ रहे हैं, उस पाठ्यक्रम से संबंधित कोई सूचना प्रत्येक विद्यार्थी तक पहुंचानी है और विद्यार्थी देश के कोने-कोने में है। यदि वह संस्था उन विद्यार्थियों तक उस सूचना को या समाचार को, चाहे वो परीक्षा की तिथि हो, चाहे वो अन्य पाठ्य सामग्री जुड़ी व्यवस्था हो या पठन पाठन से जुड़ी प्रक्रिया संबंधी कोई जानकारी हो, यदि वो प्रचलित माध्यमों से पहुंचाए, अर्थात या तो वो समाचार पत्रों में विज्ञापन दे या प्रत्येक विद्यार्थी को पत्र भेजे, क्या वो प्रत्येक विद्यार्थी तक कम समय में पहुँच सकती है? शायद नहीं। परंतु यदि वो इंटरनेट पर अपने वेब पेज पर एक निश्चित स्थान पर उन समाचारों को दे देगी तो प्रत्येक विद्यार्थी तक जो इंटरनेट से जुड़ा है और जो लगातार उस वेबसाइट को देख रहा है, उस तक वह सूचना तीव्र गति से सही रूप में और उसी रूप में पहुंचेगी जिस रूप में हम पहुंचाना चाहते हैं। ये सूचना की तकनीक के रूप में इंटरनेट और Computer की दूसरी बड़ी उपयोगिता है। तीसरी उपयोगिता है श्रव्य दृश्य कार्यक्रमों की उपलब्धता। आज के समय में शिक्षण केवल पाठ्य पुस्तकों में बंधा नहीं है।
आप भी किसी माध्यम से इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। आप बहुत सारे ऑडियो श्रव्य कार्यक्रम, चाहे वो मोबाइल ऐप के माध्यम से सुन रहे हैं या यूट्यूब पर जाकर सुन रहे हैं, वो उपलब्ध हैं। ये सब कार्यक्रम आप तक कैसे पहुँच सकते हैं? आप तक हर समय कैसे उपलब्ध हो सकते हैं? आप तक सभी विशेषज्ञों के परिचर्चाएँ और उनके लेक्चर कैसे पहुँच सकते हैं? इंटरनेट के माध्यम से पहुँच सकते हैं। इंटरनेट के माध्यम से वो चीज़ें जो पुस्तक में लिखी नहीं जा सकती, वो चीज़ें जिनका, जिनको दिखाया जाना ज़रूरी है, जिन पर बात की जानी ज़रूरी है, जिन पर चर्चा की जानी ज़रूरी है, वो श्रव्य और दृश्य कार्यक्रमों के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से आप तक पहुंचाई जा सकती हैं। ये सूचना की तकनीक के रूप में एक अन्य बड़ी उपयोगिता है। साथ ही आजकल पुस्तकें भी इंटरनेट पर प्रकाशित होने लगी हैं। पुस्तकें कागज़ पर तो प्रकाशित होती हैं विभिन्न प्रकाशनों में, लेकिन जो प्रकाशनों में प्रकाशित होती हैं वे तभी विद्यार्थियों तक पहुँच पाती हैं जब वह प्रकाशक उन पुस्तकों को सही जगह पहुँचाए। जब सत्र प्रारंभ होता है विद्यालयों में तो कई बार आपने देखा होगा कि पुस्तकों को लेकर एक अजीब सी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पुस्तकें नहीं पहुँची, कम पुस्तकें मिली, ये पुस्तक नहीं मिली, इस विषय की एक ही पुस्तक मिली, क्योंकि वो भौतिक रूप से प्रकाशित होती हैं। परंतु यदि पुस्तक इंटरनेट पर प्रकाशित है तो कोई भी कभी भी कहीं भी उसको देख सकता है, पढ़ सकता है, मोबाइल ऐप के माध्यम से अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकता है, अपने Computer में डाउनलोड कर सकता है। और एक बार डाउनलोड कर लिया, फिर भले वो इंटरनेट से जुड़ा नहीं है, फिर भी वो उसका संग्रह चूँकि उसके Computer में है तो उसको पढ़ सकता है। तो नई नई पुस्तकों के प्रकाशन के लिए भी आजकल इंटरनेट और Computer का इस्तेमाल किया जाने लगा है। साथ ही छोटे बच्चों के लिए आप, यदि आपके विद्यालय में एक Computer है और वह इंटरनेट से जुड़ा है तो एक छोटा ई पुस्तकालय बना सकते हैं। ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक, Computer और इंटरनेट के लिए शब्द इस्तेमाल होता है। एक ई पुस्तकालय बना सकते हैं जिसमें आप अपने Computer में इंटरनेट के माध्यम से कुछ चलचित्र, कुछ अच्छी कार्टून पुस्तकें, कुछ अच्छे पुराने लेख, कुछ विभिन्न महान व्यक्तित्वों या जो हमारे पुरातात्विक महत्व के स्थान हैं उनके विषय की जानकारियाँ सब एकत्र करके और वहाँ रख सकते हैं। और जब चाहें तब बच्चे उस Computer पर बैठकर उन जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं, उनके चित्र देख सकते हैं, उन प्रक्रियाओं को समझ सकते हैं। तो सूचना की तकनीकी के रूप में Computer की एक बहुत महत्वपूर्ण उपयोगिता है। Computer की दूसरी उपयोगिता है सहक्रियाओं की तकनीकी के रूप में। Computer केवल आपको सूचनाएँ ही नहीं देता, हमारे विद्यार्थियों तक केवल सूचनाएँ ही नहीं पहुंचाता, Computer जानकारियों की पारस्परिक साझेदारी के लिए भी होता है। जो ज्ञान मुझे प्राप्त है वो दूसरे अध्यापक तक पहुंचे, और जो ज्ञान कहीं सुदूर बैठे किसी और अध्यापक के पास है वो मेरे पास आए, उनके पारस्परिक आदान प्रदान के लिए Computer का इस्तेमाल होता है। ये सहक्रियाओं की तकनीक के रूप में इसका प्रयोग है। या Computer का एक बड़ा अच्छा उपयोग होता है सामूहिक अधिगम के लिए। पाठ्यपुस्तक में जो लिखा है वो केवल एक बालक ही पढ़ सकता है। पाठ्यपुस्तक में जो लिखा है वो केवल एक बालक ही पढ़ सकता है अपनी पाठ्यपुस्तक को एक बार।
लेकिन यदि कोई पाठ्यपुस्तक या कोई कार्टून या कोई कहानी की किताब Computer पर उपलब्ध है, इंटरनेट पर उपलब्ध है, और आपके विद्यालय में यदि ये व्यवस्था है कि आप उस Computer को एक प्रोजेक्टर से जोड़कर पूरी दीवार पर उसका प्रक्षेपण कर सकते हैं, पूरी कक्षा एक ही पुस्तक को एक साथ देख सकती है, एक ही चलचित्र को, एक ही कार्टून को एक साथ देख सकती है, उस पर चर्चा कर सकती है, उसके विषय में पढ़ सकती है। उनको कुछ सामूहिक क्रियाकलाप भी दिए जा सकते हैं जिसमें इस तकनीक का इस्तेमाल हो। तो आपस में जोड़ने में, सामाजिक संबंध विकसित करने में भी इसका प्रयोग होता है, इसकी हम आगे बात करेंगे। किसी सामूहिक प्रोजेक्ट में भागीदारी, हालाँकि छोटी कक्षाओं में इसका प्रयोग कम होता है, लेकिन बड़ी कक्षाओं में इसका प्रयोग बहुतायत से होता है। कई बार एक ही प्रोजेक्ट को एक ही परियोजना में कार्य करने वाले जो लोग हैं वो एक स्थान पर नहीं होते। एक दिल्ली में हो सकता है, एक उत्तर प्रदेश के किसी स्थान पर हो सकता है, एक बिहार में कहीं हो सकता है, एक तमिलनाडु में कहीं हो सकता है, एक अंडमान में कहीं हो सकता है। अर्थात देश के कहीं भी कोने में बैठे हुए चार पाँच लोग मिलकर यदि किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो वो प्रोजेक्ट पर एक साथ कैसे काम करेंगे? क्योंकि उनके लिए निरंतर एक दूसरे के साथ मिलना तो असंभव है। तो ऐसे में वो Computer और इंटरनेट की सहायता से किसी भी प्रोजेक्ट पर एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। तो सहक्रियाओं की तकनीकी के रूप में भी Computer एक महत्वपूर्ण माध्यम है, ये हमें समझना चाहिए। Computer का जो अगला बड़ा उपयोग, या कहूँ कि आजकल बहुत प्रभावी उपयोग किया जा रहा है, वह किया जा रहा है सामाजिकता की तकनीक के रूप में। Computer पर एक अलग ही समाज विकसित हो गया है, अलग ही प्रकार के सामाजिक संबंध विकसित हो रहे हैं। उनके सकारात्मक और नकारात्मक पक्षों की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये Computer और इंटरनेट की एक बड़ी उपलब्धि है कि उसने दुनिया के लोगों को एक दूसरे से तत्काल गति से, तीव्र गति से और वास्तविक रूप में आभासी वातावरण में जुड़ने का अवसर प्रदान कर दिया है। सोशल मीडिया, जिसको हम सामान्य शब्दों में कहते हैं, सोशल मीडिया द्वारा इंटरेक्शन अर्थात अंतःक्रिया और अंतः संबंध निर्माण के अवसर उपलब्ध होने लगे हैं। फेसबुक बहुत सारे लोग प्रयोग करते हैं, यूट्यूब के माध्यम से बहुत सारे ऑडियो वीडियो देखते हैं, आपके मोबाइल में बहुत सारी चैट ऐप्स हो सकती हैं, विभिन्न प्रकार के लोग अलग-अलग तरह के चैट ऐप्स इस्तेमाल करते हैं, कोई व्हाट्सएप इस्तेमाल करता है, कोई हाइक इस्तेमाल करता है, कोई और मैसेंजर इस्तेमाल करता है। ये सब क्या है? इससे हमें एक दूसरे के साथ जुड़ने का, एक दूसरे के बारे में जाने का, एक दूसरे के लिए सूचनाओं के संप्रेषण के अवसर प्राप्त होते हैं। तो सामाजिकता की तकनीक के रूप में भी Computer की बड़ी भूमिका है। एक शिक्षक के रूप में हमें ये समझना चाहिए कि हम इन तकनीकों का प्रयोग कैसे कर सकते हैं अपने शिक्षण के लिए। देखिए, जब हम अधिगम के स्रोत में Computer की बात कर रहे हैं तो अधिगम के स्रोत के रूप में Computer जब इंटरनेट से जुड़ा है तब भी अधिगम का एक स्रोत है, जब इंटरनेट से नहीं जुड़ा है तब भी अधिगम का एक स्रोत है। कैसे? जब हम इंटरनेट से जुड़ी तकनीकों की बात कर रहे थे तब मैंने बताया कि हम विभिन्न प्रकार की पाठ्य सामग्री, श्रव्य दृश्य कार्यक्रम, कुछ परियोजनाएँ, ये सब इंटरनेट के माध्यम से चला सकते हैं। लेकिन एक बार Computer इंटरनेट से जुड़ा, हमने वहाँ से एक अध्यापक के रूप में महत्वपूर्ण जानकारियाँ खोजी, खोजकर उनकी ये पहचान की कि इसमें से कौन सी जानकारी हमारे विद्यार्थी के लिए आवश्यक है और उपयोगी है और कौन सी जानकारी हमारे विद्यार्थी के लिए अनुपयोगी है। हमारे विद्यार्थी के लिए जो उपयोगी जानकारी है उसकी पहचान की, उसको हमने इंटरनेट के माध्यम से डाउनलोड किया, डाउनलोड करके अपने Computer में एक जगह उसको सुरक्षित संरक्षित कर लिया, सेव कर लिया। उसके बाद यदि Computer में इंटरनेट नहीं भी है तब भी हम उसका प्रयोग कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि D.El.Ed का विद्यार्थी किसी भी पाठ्यक्रम की अधिगम सामग्री को हिंदी, अंग्रेजी या अन्य किसी क्षेत्रीय भाषा में पढ़ना चाहता है तो वो क्या कर सकता है? वो NIOS की वेबसाइट पर जा सकता है। NIOS की वेबसाइट से D.El.Ed पाठ्यक्रम के वेब पेज पर जाकर जो पाठ्य सामग्री का लिंक दिया गया है वहाँ पहुँचेगा। वह अपनी अपेक्षित भाषा चुनेगा। उसे हिंदी में पाठ्य सामग्री चाहिए हिंदी में, अंग्रेजी में चाहिए अंग्रेजी में, या जब क्षेत्रीय भाषाओं में उपलब्ध हो रही है तो क्षेत्रीय भाषाओं में। और वहाँ से उसको पीडीएफ फॉर्म में या जिस भी रूप में उन्होंने वहाँ अधिगम सामग्री डाली हुई है उसको डाउनलोड कर लेगा। इंटरनेट का काम समाप्त हो जाएगा। कम समय के लिए इंटरनेट इस्तेमाल किया, पाठ्य सामग्री डाउनलोड कर ली और उसके बाद हमने क्या किया, जब हमारी इच्छा हुई, सुबह, शाम, रात में, दफ्तर जाते हुए, मोबाइल में, लैपटॉप में, जहाँ हमारी इच्छा है वहाँ हम उस अध्ययन सामग्री का अध्ययन कर सकते हैं। यही बात ऑडियो वीडियो के लिए लागू होती है। इंटरनेट से जुड़े हैं तब हम लाइव ऑडियो वीडियो सुन सकते हैं। यदि डाउनलोड की सुविधा है तो उनको हम डाउनलोड करके अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं, अपने लैपटॉप में सेव कर सकते हैं। और जब हम यात्रा कर रहे हैं, कहीं लंबी यात्रा कर रहे हैं, तो हम हेडफोन लगाकर आराम से उन अधिगम उन भाषणों को सुन सकते हैं। आप ये भाषण भी सुन सकते हैं यूट्यूब के माध्यम से। साथ ही ये तो बात हुई पारंपरिक अधिगम सामग्री और शब्द दृश्य कार्यक्रमों की। मैंने ये भी आपको बताया कि दुनिया में जो अन्य जानकारियां हैं, मान लीजिए आप इसी विषय का अध्ययन कर रहे हैं, अधिगम के स्रोत के रूप में Computer, और अधिगम के स्रोत के रूप में Computer पर कुछ विषय मैंने आपके समक्ष रखे कि इन स्वरूपों में Computer का अधिगम के स्रोत में उपयोग हो सकता है। परंतु आप में से किसी के मन में ये प्रश्न उठता है कि Computer का अधिगम के स्रोत में अन्य किस प्रकार से प्रयोग हो सकता है, तो आप क्या करेंगे? आप इंटरनेट पर जाइए, अधिगम के स्रोत के रूप में Computer किसी भी सर्च इंजन पर ये लिखिए, चाहे वो गूगल का सर्च इंजन लीजिए, बिंग लीजिए, याहू लीजिए, जो भी सर्च इंजन लीजिए, यदि हिंदी में सर्च की व्यवस्था है तो हिंदी में सर्च करेगा, आजकल तो सभी भाषाओं में सर्च हो जाता है। तो जिस भाषा में भी आप उसमें टाइप करेंगे उसके बाद बहुत सारे वेब पेज खोल देगा। आप उनको खोलिए और देखिए कि अधिगम के स्रोत के रूप में Computer के और कौन-कौन से प्रकार बताए गए। अर्थात नई जानकारियाँ, अपने आप को अद्यतन रखना, अपने आप को नई जानकारियों से सदैव तैयार रखना, इसमें भी Computer और इंटरनेट आपकी बड़ी मदद कर सकते हैं। यदि हम देखें कि आज हमने किन बिंदुओं पर बात की, तो आज हमने मुख्यतः इस सत्र में तीन बिंदुओं पर बात की। सबसे पहले हमने बात की इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब के अंतर पर, जहां मैंने आपको ये बताया कि इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब दोनों एक शब्द नहीं है, दोनों में अंतर है। इंटरनेट एक विशाल वैश्विक नेटवर्क है जो सभी सीमाओं से परे सूचनाओं के आदान प्रदान का एक माध्यम है, और वर्ल्ड वाइड वेब इंटरनेट के माध्यम से सूचनाओं तक पहुंचने का एक तरीका है। फिर मैंने आपको वेबसाइट के बारे में बताया कि वेबसाइट इंटरनेट पर एक ऐसी लोकेशन है जहां किसी व्यक्ति, संस्था या अन्य किसी से भी जुड़ी कोई सूचना संग्रहित होती है और कोई भी उसे देख सकता है। मैंने आपको ये भी बताया कि प्रत्येक वेबसाइट का एक पता होता है जिसको हम यूआरएल कहते हैं। हर एक वेबसाइट में बहुत सारे वेब पेज होते हैं। मैंने NIOS की वेबसाइट का उदाहरण देकर आपको वेबसाइट और D.El.Ed के वेब पेज का उदाहरण देकर आपको वेब पेज के बारे में भी बताया। फिर मैंने आपको बताया कि इंटरनेट आधारित अधिगम तीन प्रकार से हो सकता है, सूचना की तकनीकी के रूप में, सहक्रियाओं की तकनीकी के रूप में और सामाजिकता की तकनीकी के रूप में। पाठ्य सामग्री की उपलब्धता, नवीन सूचनाओं समाचारों का संग्रह, श्रव्य दृश्य कार्यक्रमों की उपलब्धता, नई नई पुस्तकों का प्रकाशन, बच्चों के लिए एक ई पुस्तकालय की स्थापना, इन सब के रूप में आप सूचना की तकनीकी के रूप में Computer का इस्तेमाल कर सकते हैं। सहक्रियाओं की तकनीक के रूप में सामूहिक अधिगम के लिए, जानकारियों की परस्पर साझेदारी के लिए या किसी सामूहिक प्रोजेक्ट में भागीदारी के लिए आप Computer का इस्तेमाल कर सकते हैं। और सोशल मीडिया के द्वारा अंतःक्रिया और अंतः संबंध निर्माण, चाहे वो फेसबुक के माध्यम से हो या किसी प्रकार के चैट ऐप के माध्यम से हो, आप निरंतर अंतःक्रिया कर सकते हैं अपने विद्यार्थियों के साथ, अपने साथी शिक्षकों के साथ, अपने गुरुजनों के साथ। और Computer और इंटरनेट की जो एक शक्ति है, उस शक्ति का आप जितना बेहतर उपयोग करेंगे उतने अच्छे शिक्षक के रूप में आप स्थापित होंगे। आपने इस चर्चा को ध्यान से सुना, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।